पाकिस्तान में चुनावी नतीजे करीबन साफ हो चुके हैं। वो फिलाल पीछे चल रहे हैं। कि तरफ से कुछ इस तरीके से शडियंत रचा गया। कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान की जो पाटी है। उसका जो चुनाव चिन था यानि की बैट उसे पूरी तरीके से रद कर दिया। इलेक्शन कमीशन की तरफ से इमरान खान की जितनी रैलिया होनी थी चुनावी रैलिया उन सबी को भी रद कर दिया गया। आप कोई भी रैलिय नहीं कर सकते हैं क्योंकि अभी तक का अकड़ा ये बताता है कि इमरान खान को 34 साल की सजा जो हो चुकी है। अब आप ये समझे रैलिया रद कर दी गई। चुनाव चिन जो है वो पूरी तरीके से रद कर दिया गया। कोई भी जो रैलिय है उनकी तरह से नहीं की जा रही थी, कोई मीटिंग्स जो है वो नहीं की जा रही थी। लेकिन इन सब के बीच में आज जब चुनावी नतीजे सामने आये तो हर कोई हरान रह गया। कि बाई ऐसा क्या हो गया कि इमरान खान जो है वो अचानक से जीतने लग गये, लोगों के दिलों में राज करने लग गये। लेकिन आप ये भी समझे कि ये जो चुनावी नतीजे सामने आ रही है सर्फ इमरान खान की जीत नहीं है। ये जीत है उस जनता की भी जो है इस बात के लिए साफ तोर पर कह रही है कि अब हम सेना के खिलाफ हला बोलने के लिए तयार हैं। क्योंकि पाकिस्तानी सेना जो है वो किस तरीके से हमने देखा पिछले दिनों जेनरल शरीफ को जिताने के लिए हर मुम्किन कोशिच जो है उनकी तरफ से की जारती वो चाहते थे कि नवाज शरीफ जो है वो चुनावी मैदान में उत्रे और जीते और इसलिए पिछले ने की उनके पार्टी का चुनाव चंता वो बैन कर दिया गया तो मैं आपको बताते हुए बड़ी असान सी स्ट्राटेजी जो है इम्रान खान के तरफ से अपनाए गई वह यह थी कि जो इम्रान खान के जो नेता हैं वह उतर गए निर्दलिय उम्मीद्वार के तौर पर और अब जब वो निर्दलिय उम्मीद्वार के तौर पर उतरे तो सबसे बड़ी बात क्या थी वो थी अपनी आवाज जनता तक पहुचा आने के लिए लेकिन क्या करते हैं इलेक्शन कमीशन ने तो मना कर दिया कि आप तो रैलिया कर नेक सकते फिर उन्होंने इस्तिमाल किया सोशल मीडिया के जरिये इमरान खान ने वर्चुल रैली करनी शुरू की और आप याद कीजिए वो वक्त जब पहली वर्चुल रैली जो है इमरान खान के तरह से की कि उसमें वो नजर भी नहीं आते थे सिर्फ उनका भाशन चलता था और भाशन में सर्फ उनकी फोटो न पाकिस्तान में सेना की तरह से जो कुछ उन्हें टार्गेट किया जा रहा है उन सभी बातों को लबो लबाब करके जो है इमरान खान अपनी रैलियों में इस्तमाल कर रहे हैं और इसी का नतीजा है कि जब आप चुनावी नतीजे सामने आए तो अब इन सब का लबो लबा पाकिस्तान की जनता पाकिस्तान की सेना के खिल कर अब मोर्चा खोल चुकी है अबर वे बातों की जनता पाकिस्तान की जनता आप km लबार किस्तान की जनता है